baba siddique की मौत के बाद से एक बार फिर ये सवाल उठने लगा है कि क्या मुंबई और बॉलीवुड में अंडरवर्ल्ड की एंट्री एक बार फिर से हो गई है? क्या वही दहशत जो 70-80 के दशक में मुंबई और बॉलीवुड ने देखा, क्या वही दहशत एक बार फिर से शुरू हो गई है? और ये सब कुछ क्यों हुआ है? और हाजी मस्तान से लेकर दाऊद और उसके बाद आज lawrence bishnoi gang तक आपको एक एक करके दहशत के हर एक नाम को बताऊंगा और साथ में बताऊंगा कि आखिर अंडरवर्ल्ड ने एक बार फिर से कैसे मुंबई से लेकर अब अपना नया ठिकाना दिल्ली को बना लिया है, किस तरह से baba siddique की मौत होती है, salman khan निशाने पर आते हैं और उसके बाद से पूरा मुंबई और पूरा बॉलीवुड एक बार फिर से थर्रा उठता है। दो दशक तक जो बॉलीवुड, जो मुंबई शांत था, एक बार फिर से वहां चिंगारी उठने लगी है और ये नई चिंगारी एक नए अंडरवर्ल्ड डॉन की एंट्री को लेकर है, जिसका नाम है lawrence bishnoi. जी हाँ, इस कहानी की शुरुआत होती है 1960 के दशक से, जब हाजी मस्तान एंट्री लेता है मुंबई में। उसको जल्द ही पता चल जाता है कि अगर अपने आप को बनाए रखना है तो वहां दो काम करना होगा। पहला, राजनीति को साधना होगा और दूसरा, वहां की जो बॉलीवुड है यानी जो माया नगरी है उसको साधना होगा। हाजी मस्तान अपने इन्हीं इरादों के साथ मुंबई पे राज करने आता है। उसे मालूम होता है कि यहाँ का डॉन राउफ लाला के साथ हाथ मिलाकर ही ये काम किया जा सकता है। राउफ लाला उस समय मुंबई का एक बड़ा डॉन था, हालांकि अंडरवर्ल्ड का डॉन उसको नहीं माना जाता था, लेकिन इतना माना जाता था कि मुंबई में कुछ भी अगर माफिया के नाम पे होता था तो बिना उसके सहमति के नहीं हो सकता था। और यहीं पे हाजी मस्तान को मालूम था कि मुझे अगर अपना सिक्का चलाना है तो फिर इनसे मिलकर ही आगे बढ़ना होगा। और फिर मिलते हैं दोनों और उसके बाद से एक ऐसा दहशत का खेल खेलते हैं जिसमें पूरा मुंबई हिल के रख जाता है। लेकिन उसके बाद जो एंट्री होती है वो होती है दाऊद इब्राहिम की। दाऊद इब्राहिम को अंडरवर्ल्ड का अब तक का सबसे खूंखार डॉन माना जाता है और इसके पीछे वजह यह है कि दाऊद ने सिर्फ मुंबई को नहीं बल्कि अपने साम्राज्य को मुंबई से लेकर दुबई तक फैलाया। उसका साम्राज्य पाकिस्तान में भी है, इसकी बातें भी छन-छन आती रहीं। लेकिन दाऊद इब्राहिम ने आखिर अपने आप को इतना बड़ा कैसे बना? 80 के दशक के बाद जब रऊफ लाला ने अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के भाई को मार गिराया, उसके बाद से दोनों के बीच में विवाद और तल्खियां बढ़ती गई। इसके बाद से ही दाऊद ने यह कसम खाई कि वो इसके गैंग का सफाया कर देगा और यही हुआ भी। इस गैंग के सफाये के बाद दाऊद इब्राहिम एक नए अंडरवर्ल्ड डॉन के रूप में उभरा और उसने अपने आप को मुंबई में कुछ इस तरीके से अपने आप को स्थापित किया जिससे न सिर्फ सियासत बल्कि माया नगरी बॉलीवुड भी थर-थर कांपती थी। कहा जाता है कि मुंबई के सारे बड़े सितारे दाऊद के सामने घुटने टेकते थे, लेकिन दाऊद का ये सिक्का भी उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई बम ब्लास्ट के साथ खत्म हो गया। उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई बम ब्लास्ट हुआ, उसके बाद मुंबई की पूरी पुलिस underworld don Dawood Ibrahim के पीछे पड़ गई, उसे भागकर दुबई में शरण लेनी पड़ी और उसके बाद से तिरानवे से लेकर 2018-19 तक कहीं ना कहीं मुंबई एक तरीके से शांत रहा। लेकिन 2018 में जब से lawrence bishnoi gang का पदार्पण हुआ है, lawrence bishnoi gang ने अपना पहला जो सिक्का जमाया वो पंजाब हरियाणा के बॉर्डर के आसपास जमाया, दिल्ली से उसको संचालित करता रहा। लेकिन अब baba siddique की मौत के बाद ये माना जा रहा है कि उसने अपने गढ़ को अब मुंबई में स्थापित करने की कोशिश शुरू कर दी है और ये इसीलिए है ताकि वो अंडरवर्ल्ड में अपना सिक्का जमा सके। lawrence bishnoi जानता है कि अगर मुंबई और बॉलीवुड पे कब्जा नहीं जमाया तो फिर उसका रसूख वैसा नहीं होगा जैसा हाजी मस्तान का था, जैसा दाऊद का था, और इसीलिए उसने दाऊद को भी निशाने पर लिया है। जो चिट्ठी सामने आई है उसमें salman khan के साथ साथ उसने ये भी कहा है कि जो भी दाऊद को सहयोग करेगा वो भी हमारा दुश्मन होगा। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उसके निशाने पर दाऊद भी है और वो दाऊद जैसा बनना चाहता है। खुद एनआईए ने माना है कि lawrence bishnoi ने अपनी कंपनी को डी कंपनी की तरह, यानी जो बिश्नोई गैंग है उसको डी कंपनी की तरह से पूरे देश में खड़ा कर लिया है। ऐसे में ये सरकार से लेकर प्रशासन तक अब एक नई चुनौती बनता जा रहा है। इस नई चुनौती का नाम है lawrence bishnoi. तो क्या हम ये मान के चलें कि lawrence bishnoi का जो गैंग है वो अंडरवर्ल्ड का एक नया गैंग बन के उभर गया है? आपको क्या लगता है कमेंट में बताइए। मिलता है अगले वीडियो में। नमस्कार।